दुनिया में आज देखिए, जंग से जूझते यमन को बड़ी राहत। यमन में हैजा के मामलों में 95% तक की कमी, एक नए चेतावनी सिस्टम ने किया कमाल। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Vidit मेहरा। यमन की चर्चा के अलावा कार्यक्रम में आज अमरीका के वो राज्य जहां रेप करने वाला अपने आप बन जाता है रेप से जन्मे बच्चे का पिता। सबसे ज्यादा यूक्रेन भेजता है भारत को सूरजमुखी का तेल, पर अब रूस दे रहा है यूक्रेन के व्यापार को चुनौती। और इंडोनेशिया के पैरा-एशियन गेम्स में हिस्सा ले रहे दो पैरा एथलीटों की हिम्मत और जज्बे की कहानी। ये और इनके अलावा और भी बहुत कुछ आज बीबीसी दुनिया में। आज शुरुआत युद्ध में उलझे देश यमन से। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि ऐसा हो सकता है कि यमन में लड़ रहे दोनों पक्षों की ओर से युद्ध अपराध हुए हों। संयुक्त राष्ट्र की मानवाधिकार संस्था ने अपनी पहली रिपोर्ट में कहा कि सऊदी अरब की अगुवाई वाले गठबंधन और हूती विद्रोहियों दोनों ने आम नागरिकों की मौत को टालने के लिए पर्याप्त कोशिशें नहीं की। संस्था ने कहा है कि सबसे ज्यादा लोग गठबंधन के हवाई हमलों में मारे गए, जिन्होंने स्कूलों, अस्पतालों और बाजारों पर हमले किए। इसी महीने ऐसे हमलों में बड़ी संख्या में बच्चे मारे गए। यूएन का कहना है कि लड़ाई से अब तक लगभग 10,000 लोग मारे गए हैं, 55,000 लोग घायल हुए हैं और लगभग 2.25 करोड़ लोगों को मानवीय मदद की जरूरत है। यमन में जो मानवीय संकट है उसे हैजा जैसी बीमारियों ने और गंभीर कर दिया है। पिछले साल 4 महीने के भीतर 5 लाख लोगों को हैजा हो गया, मगर अब हैजा फैलने के खतरे का अनुमान लगाने वाला एक नया सिस्टम आया है, जिससे यमन में हैजा के मामले 95% तक कम हो गए हैं। देखिए ये रिपोर्ट।
हैजा से जूझता देश। पिछले साल यमन में 10 लाख लोगों को हैजा हुआ, 2000 से ज्यादा मारे गए। इनमें ज्यादातर बच्चे थे और वजह है साफ सफाई के इंतजाम की कमी, जिससे भारी बारिश के दौरान सीवर का गंदा पानी सड़कों पर बहने लगता है। पर अब इससे थोड़ी राहत मिलेगी।
أوصيكم وصية إن خارج البيت إحنا أنفسنا
ये स्वास्थ्य कर्मचारी कई इलाकों में बारिश के आने से पहले लोगों को जागरूक कर रहे हैं।
ماء وصابون ما يخلاش من بيتكم، والماء يتعقم ويتفور ضروري.
ये सलाह बहुत आसान है, पर इससे कमाल के नतीजे मिल रहे हैं।
الواية اللي يجي هو بيبع لكم الكوليري داخله.
UNICEF colleagues on the ground, The facility to predict when and where an outbreak might occur is extremely valuable.
UNICEF के लोगों के लिए ये पता होना कि हैजा कब और कहां फैल सकता है, इसका अनुमान लगा पाना बहुत अहम है।
So rather than responding to the number of cases that might be notified to them, they can use this technology in their monthly planning meetings.
तो हैजा के मामलों का पता लगने के बाद कदम उठाने की जगह वे इस तकनीक का इस्तेमाल कर सकते हैं।
Britain में मौसम विशेषज्ञों और वैज्ञानिकों ने एक ऐसा सिस्टम बनाया है जो हैजा के फैलने के समय को 4 हफ्ते पहले भांप लेता है। वो एक मैप बनाते हैं जिसमें सैटेलाइट से बारिश के अनुमानों को उन इलाकों की जानकारी के साथ मिलाते हैं जहां भारी आबादी है। लाल इलाके वो हैं जहां हैजा फैलने की सबसे ज्यादा संभावना है और मेडिकल टीम वहीं भेजी जाती है। इस सैटेलाइट डेटा से घर घर जाकर काम कर रहे राहतकर्मी बीमारी के फैलने से पहले ही वहां रोकथाम करने पहुंच जाते हैं। पिछले साल हर हफ्ते 50,000 से ज्यादा हैजा के संभावित मामले थे। इस साल ये कम होकर सिर्फ 2,500 रह गए। उम्मीद की जा रही है कि इस पूर्वानुमान का और पहले पता लगाया जा सके, जिससे हैजा के मामलों में और गिरावट आएगी। यूएन ने इस बात पर चिंता जताई है कि एक और महामारी आने वाली है, पर इस नए सिस्टम के समय से पहले मिलने वाले नतीजे काफी उत्साहजनक हैं और अब इसे हैजा फैलने वाले संभावित इलाकों में इस्तेमाल करने की योजना बनाई जा रही है।
तो हैजे का अनुमान लगाने वाले सिस्टम से यमन के लोगों को राहत। और जिसने रेप किया हो वो उस रेप से जन्मे बच्चे का पिता भी माना जाए, ये अजीब लगता है, मगर अमरीका के 5 राज्यों में ऐसा ही कानून है। न केवल बलात्कारी को बच्चे का हक मिलता है, बल्कि अगर मां बच्चे को किसी को गोद देना चाहे तो भी उसे रेपिस्ट से इजाज़त लेनी पड़ती है। अमरीका में हर साल लगभग 32,000 महिलाएं रेप की वजह से प्रेग्नेंट हो जाती हैं।
मिशिगन में रहने वाली टिफेनी का सिर्फ 12 साल की छोटी सी उम्र में बलात्कार हुआ था और वो प्रेग्नेंट हो गई थी। अब इस घटना के 10 साल बाद भी वो हमेशा डरी रहती है कि कहीं उसका रेपिस्ट उनके बच्चे से मिलने ना आ जाए।
And that they would come pick him up from my house and take him.
उसकी भतीजी ने मुझे Message किया कि वो अपने बच्चे को देखना चाहता है और ये भी कहा कि वो आकर उसे मेरे पास से ले जाएंगे।
I didn't know, like, if I would have to let him see him. Because at that time, the judge had said that parenting time and
मैं डर गई। मुझे पता नहीं था कि मुझे उसे बच्चे को मिलाना होगा। मुझे जज ने कहा था कि उसके पास अभिभावक होने का अधिकार है।
parental rights were there, and he had it. He had the piece of paper.
हालांकि जहां टिफेनी रहती है वहां के कानून के मुताबिक अपने रेपिस्ट से बच्चे का पिता होने का अधिकार वापस ले सकती है, पर इसके लिए कोर्ट जाना होगा और बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। वहां से लगभग 1600 किलोमीटर दूर फ्लोरिडा में रहने वाली आना लीन को भी कानून का सहारा लेना पड़ा। वो भी एक रेप सर्वाइवर है। रेप के बाद हुए बच्चे को जन्म देने के लिए वो कहीं और चली गई, पर उनके रेपिस्ट ने उनका पता लगाकर अपनी बेटी को देखने की मांग की।
Law had nothing in place to prevent this from happening. Nothing.
आनालीन के मामले में इस राज्य का कानून बदलना पड़ा। अब यौन हमला करने वाले के अभिभावक होने का अधिकार वापस लिया जा सकता है, पर हर राज्य में कानून अलग है। डेरविन जब 40 साल के थे तब उन्होंने 15 साल की एक लड़की का रेप किया और वो प्रेग्नेंट हो गई। पर मैरीलैंड में इस बारे में खास सज़ा का प्रावधान नहीं है, इसीलिए उन्हें सिर्फ बच्चों के यौन शोषण से जुड़ी सज़ा मिली। सज़ा के बावजूद आज भी बच्चे के अभिभावक होने का अधिकार उनके पास है।
I was told I could go to court and force her to give me time with him when I wanted it.
मुझे बताया गया कि मैं कोर्ट जाकर उस बच्चे के साथ समय बिताने का हक मांग सकता हूं।
डेरविन को लगता है कि उनके हक वापस लेने का बच्चे पर बुरा असर होगा।
Do you think that's fair to the child?
आपको लगता है एक बच्चे के साथ सही होगा उसे बताया जाए कि वो अपने पिता से नहीं मिल सकता क्योंकि उसकी माँ ऐसा नहीं चाहती है?
To systematically take that child's rights away and say you don't get to visit because we say so.
पर डेरविन ने जिसका बलात्कार किया था, उन्होंने पहचान छिपाने की शर्त पर बताया कि उन्हें ऐसे किसी नियम के बारे में पता नहीं था। पर अब वो कोर्ट जाकर डेरविन के सारे अधिकार छीनने की तैयारी कर रही है। हालांकि ये इतना आसान नहीं है।
I would want
मेरे पास कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए पैसा तो नहीं है, पर फिर भी मैं लड़ूंगी। मैं वो सब कुछ करूंगी जो मेरे बेटे के लिए सही है।
अमरीका में जिन राज्यों में रेप और उससे जुड़े कानून साफ नहीं हैं और जहां रेप सर्वाइवर के पास खुद को बचाने की कीमत चुकानी पड़ती हो, वहां सवाल कई हैं।
मगर अमरीका में इस कानून पर अब सवाल उठ रहे हैं और जानकारी दे रही हैं वॉशिंगटन से हमारी संवाददाता इरम अब्बासी।
ये जो है एक बहुत कंट्रोवर्शियल इशू यूएस में माना जाता है और बहुत सारे लीगल एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि ये रेप विक्टिम्स के साथ जो है वो ज़्यादती है। अगर हम दीगर रियासतों की बात करें तो अमरीका में 43 ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ पर किसी हद तक तो रेप विक्टिम्स की प्रोटेक्शन के लिए कानून साजी मौजूद है, लेकिन लीगल एक्सपर्ट्स कहते हैं कि उसमें भी लूप होल्स मौजूद हैं। यानी वाशिंगटन डीसी समेत 20 ऐसे शहर हैं या इलाके हैं जहाँ पर रेप विक्टिम जो है तब तक फुल कस्टडी बच्चे की ले सकता है जब तक कि साबित ना हो जाए कि रेप हुआ है, और अगर साबित नहीं होता तो तब तक जो है एक्यूज्ड रेपिस्ट को इख्तियार हासिल है कि वो कस्टडी बच्चे की हासिल कर सके। इसमें लीगल एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि हर औरत के पास इतने पैसे नहीं होते कि वो जो है लेंथी जस्टिस प्रोसेस के मुकदमात को लड़े और फिर जाकर कन्विक्शन जो है वो मुमकिन होती है, और कन्विक्शन रेट वैसे भी अमरीका में इस सिलसिले में बहुत कम पाया जाता है। जहाँ तक तब्दीली की बात है तो हमने रिसेंटली देखा है कि इसी साल के शुरू में मैरीलैंड में कवानीन में तब्दीली की गई, जिसके मुताबिक अब वहाँ पर एक्यूज्ड रेपिस्ट को जो है पेरेंटल राइट्स बच्चे के हासिल नहीं हैं और ख़ातून जो है कभी भी जज के पास जा सकती हैं और ये कह सकती हैं कि एक्यूज्ड रेपिस्ट से बच्चे के पेरेंटल राइट्स जो हैं या उनको ये इख्तियार ना दिया जाए कि वो बच्चे की कस्टडी रख सकें।
वॉशिंगटन से इरम अब्बासी। और आज ग्लोबल राउंडअप में देखिए, क्या प्रदूषण से बुद्धि पर पड़ता है असर, और ईरानी राष्ट्रपति ने देश के भविष्य को लेकर उठाया सवाल। और अब आज का कार्टून। ऐसी अटकलें चल रही हैं कि भारतीय बैंकों के करीब 9,000 करोड़ रुपए के बकायेदार विजय माल्या भारत लौटना चाहते हैं। इसी खबर पर कीर्तिश ने बनाया है ये कार्टून। और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे विकलांगता को मात देते बुलंद हौसले वाले दो खिलाड़ी, और भारत के लिए कैसे बना यूक्रेन सूरजमुखी तेल का सबसे बड़ा निर्यातक। तो मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Vidit मेहरा। क्या आपको पता है कि आपकी किचन में रखा सनफ्लावर ऑयल या सूरजमुखी का तेल कहां से आता है? जवाब है यूक्रेन से। यूक्रेन अपने कुल सनफ्लावर ऑयल का 45% भारत को निर्यात करता है। लेकिन वहां ऐसा क्या है जिसकी वजह से वहां सूरजमुखी की इतनी पैदावार होती है? एलिन दत्ता की इस खास रिपोर्ट में आपको इसका जवाब मिलेगा।
गर्मियों के मौसम में यूक्रेन के ये खेत मानो एक सुनहरी चादर ओढ़ लेते हैं। सूरजमुखी यूक्रेन का राष्ट्रीय फूल है और इन फूलों का भारत से गहरा नाता है।
जी हाँ, आपके घर में आने वाला साधारण सनफ्लावर ऑयल यहाँ यूक्रेन से आता है। यूक्रेन दुनिया में सनफ्लावर ऑयल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है।
दुनिया में निर्यात होने वाले सूरजमुखी के तेल का आधे से ज्यादा हिस्सा यूक्रेन से आता है। बढ़ती आमदनी और उससे बढ़ती सूरजमुखी के तेल की मांग की वजह से पिछले साल भारत ने यूक्रेन से लगभग 2 अरब डॉलर का तेल आयात किया। भारत अब यूक्रेन से आने वाले इस तेल का सबसे बड़ा खरीदार है। इसी साल यूक्रेन से निर्यात होने वाले सूरजमुखी के तेल का लगभग 45% तेल भारत ने आयात किया है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर यूक्रेन ही क्यों?
आधा यूक्रेन जो साउथ ईस्ट की तरफ है वो काली मिट्टी के खेतों का है, उसमें सनफ्लावर ऑयल की बहुत अच्छी फसल आती है। जो सनफ्लावर ऑयल यूक्रेन में उपजाया जाता है उस क्वालिटी का और उस क्वांटिटी का बहुत कम देशों में पाया जाता है ये।
लेकिन अब हालात बदल सकते हैं। रूस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सूरजमुखी के तेल का उत्पादक देश है। जानकार बताते हैं कि रूस ने पिछले ही साल भारत को सूरजमुखी का तेल बेचा है और अब इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की दिशा में काम कर रहा है।
Хотя Россия пытается конкурировать с Украиной на рынке подсолнечного масла в Индии и делает это с недавних пор, на самом деле Украине не стоит опасаться российского конкурента, потому что у нас есть столетние традиции производства
भारतीय बाजार को लेकर रूस और यूक्रेन के बीच मुकाबला चल रहा है, लेकिन इसमें यूक्रेन को कोई डरने की बात नहीं, क्योंकि वो पिछले 100 सालों से सूरजमुखी के तेल का उत्पादन कर रहा है।
यूक्रेन के कंपनियों की माने तो भारत की तरफ से बढ़ती मांग की वजह से वो अब किसी मुकाबले से चिंतित नहीं है। लेकिन क्या इन बातों से आपका और हमारा कोई फायदा होगा?
वर्तमान में किसी कॉस्ट वार का चांस मुझे नहीं लगता, और अगर कोई कॉस्ट वार होती है सनफ्लावर ऑयल में तो भारत और भारत के लोग ही फ़ायदेमंद रहेंगे, इसमें कोई शक नहीं।
तो भारत में यूक्रेन से आने वाले सूरजमुखी तेल पर एलिन दत्ता की रिपोर्ट। अब दास्तां इंसानी हौसले की। एक्सीडेंट में एक पैर गंवाने के बावजूद तैराकी के चैंपियन बने जेंडी और पोलियो से जूझने के बावजूद पावर लिफ्टर बनी विडियासे की। ये दोनों खिलाड़ी अक्टूबर में इंडोनेशिया में एशियाई पैरा गेम्स की तैयारी कर रहे हैं। आइए आपको मिलवाते हैं इन दोनों एथलीटों से।
Saya merasa jadi orang normal di dalam air. Ada semangat baru ketika saya di air.
पानी के अंदर जाते ही मैं आम इंसान की तरह महसूस करता हूँ।
Dari air saya bisa seperti ini, dari air saya bisa memberikan kebahagiaan buat keluarga saya.
मुझ में ऊर्जा भर जाती है और मैं जो चाहे वो कर सकता हूँ। मेरा नाम है जेंडी और मैं इंडोनेशिया का para swimming athlete हूँ।
Saya jadi Panggabean, saya atlet renang Nasional Paralimpik Komite Indonesia.
जेंडी ने आखिरी आसियान खेलों में 5 गोल्ड मेडल जीते।
Nama saya Ninengah Widiasih.
मेरा नाम विडियासे है और मैं इंडोनेशियाई पैरा पावर लिफ्टर हूँ। पहले मैं कुछ नहीं कर पाती थी, पर अब कुछ है जो कर पाती हूँ। मैं चाहती हूँ हर एक विकलांग का एक सपना हो, आशाएं हों, इरादे हों, ताकि हम दूसरों पर निर्भर न रहें।
विडियासे को 3 साल की उम्र में पोलियो हो गया था। उन्होंने रियो पैरालंपिक्स में इंडोनेशिया का पहला और इकलौता मेडल जीता।
Orang tua saya tuh sangat.
मेरे माता पिता ने मेरा काफी साथ दिया। मैं अपने आप को खुशकिस्मत मानती हूँ।
जेंडी के परिवार ने भी उनका सपना पूरा करने में काफी मदद की। वो 12 साल के थे जब एक दुर्घटना की वजह से उनकी बाईं टांग जाती रही।
Tapi ketika saya sudah di air, saya ngerasa saya tidak perlu ada bantuan di air. Jadi saya sama seperti orang lain.
पानी में जाते ही मुझे लगता है कि मुझे मदद की ज़रूरत ही नहीं है।
Malah ketika orang lain berenang dengan saya, mereka bisa bangga lihat saya.
मेरी वजह से मेरे माँ बाप को गर्व होगा। मुझे अभी काफ़ी सपने पूरे करने हैं।
Saya juga masih punya mimpi-mimpi besar ke depannya untuk saya gapai.
मेरा सबसे बड़ा लक्ष्य है 2020 के Tokyo Paralympics में gold medal जीतना।
Saya pengen nyumbangin medali di Paralimpik 2020, amin.
तो हिम्मत की नई परिभाषा बयां करते जेंडी और विडियासे। और ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे जिनेवा में दुनिया भर के पैराग्लाइडर्स ने दिखाए करतब। तो मिलते हैं ग्लोबल राउंडअप में।
स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Vidit मेहरा और अब वक्त है बीबीसी ग्लोबल राउंडअप का। और पहली खबर चीन से, जहां एक रिसर्च से पता चला है कि प्रदूषण का असर लोगों की समझ पर पड़ता है। लोग जितना ज्यादा दूषित वातावरण में रहेंगे, उनकी बुद्धि पर उतना ही बुरा असर पड़ेगा। शोधकर्ताओं के मुताबिक ये रिसर्च पूरी दुनिया के लिए लागू होती है। जापान सरकार ने नौकरियों में विकलांग लोगों की संख्या बढ़ा चढ़ाकर बताने के लिए माफी मांगी है। सरकार ने दावा किया था कि उसने 7,000 विकलांगों को नौकरी दी, लेकिन एक जांच में पाया गया कि उनमें से आधे लोग विकलांग थे ही नहीं। फ्रांस के एक मंत्री और पूर्व टीवी प्रेजेंटर निकोला ह्योलो ने लाइव रेडियो शो के दौरान इस्तीफा दे दिया। उन्होंने इसके लिए राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों से माफी मांगी है। ह्योलो ने पर्यावरण पर अपने एजेंडे को आगे ना बढ़ा पाने की वजह से इस्तीफा दिया है। ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी ने संसद में कहा कि देश की वित्तीय हालत काफी खराब है और आम लोगों का देश के भविष्य से भरोसा उठ गया है। रूहानी के मुताबिक अमरीका के परमाणु संधि से बाहर होने के बाद से ये सब शुरू हुआ। रूहानी ने कहा।
हम व्हाइट हाउस में जमा ईरान के विरोधियों को अपने खिलाफ साजिश नहीं करने देंगे। हम उन्हें सबक सिखाएंगे।
और इसके अलावा खबरों में है ऑस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधानमंत्री मैल्कम टर्नबुल, जिन्होंने अगले शुक्रवार को संसद से इस्तीफा देने का ऐलान किया है। उनके इस कदम से उपचुनाव की स्थिति पैदा हो जाएगी, जिससे नए प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन को बहुमत साबित करने में मुश्किल हो सकती है। 3 अफ्रीकी देशों के दौरे पर गई ब्रिटेन की प्रधानमंत्री टेरेसा मे ने केप टाउन में एक स्कूल का दौरा किया, जहां वो स्कूली बच्चों के साथ अफ्रीकी संगीत पर थिरकने से खुद को नहीं रोक पाईं। और ये है दुनिया भर से आए मशहूर पैराग्लाइडर्स, पायलट और बेस जंपर्स, जो 10वें एक्रो वर्ल्ड टूर के फाइनल में हिस्सा लेने स्विट्जरलैंड के जिनेवा शहर पहुंचे हैं। जिनेवा झील के ऊपर इनके ये करतब देखकर लोग हैरान रह गए। और लड़कियों की नाजुक छवि से बिल्कुल अलग हैं बॉडी बिल्डर मधु, जिन्होंने अपना वजन 35 किलो कम किया और 6 पैक एब्स बनाए। दिखाएंगे आपको मधु के इस सफर की कहानी कल शाम 6 बजे बीबीसी दुनिया में। तो कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे सीधे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है @BBCVidit। आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत।